हेलो दोस्तों आपका स्वागत है अमारे चैनल इस्टडी विथ हराम में तो आज हम आप लोगों के लिए ले किया हैं आयोध्या सिंग उपाध्याय हरियाओध का जीवन परिचे ठीक है तो आयोध्या सिंग उपाध्याय को सौट कट में बोला जाता है हरियाओध ठीक है हरियाओध जी लेकिन इनका पूरा नाम है आयोध्या सिंग उपाध्याय हरियाओध तो बहुत ही अच्छे लेखक हैं और इनका बहुत ही मारमिक रचना है पवंदोतिका पढ़ोगे तो बहुत ही अच्छा लिखे हैं पवंदूत का तो चलिए शुरू करते हैं इनका जीवन परचे तो अयुद्धा सिंग उपाध्या का जन 15 अप्रेल 1865 हिस्वी में निजामाबाद जिला आजमगड उत्तर परदेश में हुआ था इनके पिता का नाम पंडित भोला सिंग उपाध्या था पांच वर्स की अवस्था में फार्सी के माध्यम से इनकी सिच्छा प्रारंब हुई वर्ना कुलर मिडिल पास करके ये क्विंस कालेज बनारस में अंग्रेजी पढ़ने गए पर ऐस वस्थता के कारण अध्यान छोड स्वाध्या से इन्होंने हिंदी, संस्कृत, फार्सी और अंग्रेजी में अच्छा ग्यान प्रात कर लिया ठीक है निजामाबाद के मिडिल स्कूल के अध्यापक, कानून गो और कासी विश्विद्याले में एवैतनिक सिच्छक के पदों पर इन्होंने कारी किया चै मार्च 147 में इनका दिहान हो गया तो देखिए बहुत ही बुरी स्थिति में इनका मृत्य विजा कि जब पूरा देश सोतंतरता की खुसीया मना रहा था तो इनका देहा वसान हो गया ھcan हो गया जो बहुत ही महत्वपूर है तो जैसे प्रिप्रवास, वैदेही वनवास, पारीजाद, चोखे चौपदे, चुभते चौपदे, अधखिला फूल, ठेठी हिंदी का ठाट, रसकलस, रुकमिडी परिड़े तो ये सब इनकी महत्वपूर रचनाय हैं, इनको आप याद रखेगा, बोर्ड इर्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर रचनाय हैं, इनको आप नोट कर लिजिए, लिख लिजिए, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जैहिंद